हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का welcome है Gurukul Hub यूट्यूब चैनल पर। आज का जो हमारा विषय है वो है कि Group D का एग्जाम अब कब तक हो सकता है। मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया कि अप्रैल में फिफ्टींथ अप्रैल से एग्जाम होने की पूरी पूरी संभावना रहेगी। जैसे ही एनटीपीसी कंप्लीट होगा आपका Group D का एग्जाम स्टार्ट कर दिया जाएगा। बट जैसे जैसे एनटीपीसी लेट हुआ है तो उससे एग्जाम कितना डिले हो सकता है वो यहाँ पर मैं बताकर चलूंगा, और कैसे आप आगे की अब स्ट्रैटेजी को बनाएं वो भी मैं यहाँ इस वीडियो में बताऊंगा। इस वीडियो को बिल्कुल टिल एंड तक देख लें और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके चलें, क्योंकि यहाँ पर हम स्ट्रैटेजी मोटिवेशनल वीडियोस आपके साथ शेयर करते हैं। साथ ही रेलवे की तरफ से कोई भी नया अपडेट आता है वो भी हम आपके साथ शेयर करके चलते हैं। तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देना। तो आते हैं हमारा मेन टॉपिक जो है कि RRC group D day by day delay होता जा रहा है, है ना। और इतना डिले हो रहा है कि अब क्या बताया जाए। 2019 से लेके सरकार की कुछ खामियां ऐसी रही हैं, खामियां कुछ ऐसी रही हैं कि एग्ज़ाम दो साल दो साल बाद भी हम क्लियरली ये नहीं आ, आ, समझ पा रहे कि एग्ज़ाम की एक्चुअल डेट कब है और एग्ज़ाम कब से शुरू हो रहा है, है ना। तो सरकार की तो बहुत बढ़िया खामियां रही ही हैं, बट यहाँ पर जो अब फिलहाल लेट होने का जो थोड़ा सा कारण बन रहा है वो एनटीपीसी का एग्जाम बन रहा है, क्योंकि पहले जो आरआरबी ने अपना नोटिफिकेशन जारी किया था उसमें क्लियरली बोल दिया था कि मार्च एंड तक आपका एनटीपीसी एग्जाम कंप्लीट करा लिया जाएगा, लेकिन एनटीपीसी एग्जाम में थोड़ा सा डिले हो गया। अब ये सिक्स्थ फेज तक भी एग्जाम जा रहा है, ठीक है। और सिक्स्थ फेज का भी एग्जाम होगा जो कि मैं ये मानता हूं कि करीब करीब अप्रैल के लास्ट तक हम मान सकते हैं, कम से कम इतना तो चला ही जाएगा, 20-25 तारीख के आसपास तक अप्रैल के लास्ट तक चला जाएगा। अच्छा, लेट होने का उसका भी कारण ये रहा क्योंकि काफी सारे बच्चों के एग्जाम रिशेड्यूल कराए गए, रिशेड्यूल कराए गए तो उनका एग्जाम जो आने वाले फेज थे उन शिफ्ट में उनको सीट दी गई, उनको एग्जाम उनका कंडक्ट कराया गया उस दौरान, ठीक है, उनको इंक्लूड किया गया। तो उस वजह से जो हमारा फीस है वो आगे इंक्रीज होता चला गया। और साथ ही आपने ये भी देखा होगा कि कुछ जैसा कि अभी फोर्थ फेज का एग्जाम हुआ है ना, तो उसमें भी क्या है कि उसमें भी कुछ एक्स्ट्रा डेट्स यहाँ पर इंक्लूड की गई, ठीक है। बट फिर भी अभी ये अप्रैल के लास्ट तक जा ही रहा है लगभग लगभग। तो अब अगर अप्रैल के लास्ट तक ये जाता है तो अब हम सीधा कह सकते हैं कि भाई जब तक एनटीपीसी के एग्जाम कंप्लीट नहीं होगा तब तक Group D का एग्जाम आपका शुरू नहीं होगा। तो हम यहां पर यह उम्मीद कर सकते हैं कि आपका जो एग्जाम है वो अप्रैल के बाद ही शुरू होगा। हाँ, लेकिन शुरू होने की जो यहाँ संभावना है वो यही है कि जस्ट जैसे ही एनटीपीसी आपका कंप्लीट होगा उसके तुरंत बाद दो दिन, चार दिन, पांच दिन या फिर थोड़ा सा ज्यादा गैप भी दे सकते हैं, दस दिन तक का भी गैप होगा। लेकिन मैं मोस्ट प्रोबेबली ये कंफर्म हूं कि आपका जो एग्जाम होगा वो मई में, सॉरी मई में वो स्टार्ट कर दिया जाएगा, ठीक है, क्योंकि अप्रैल में होने की संभावना ना के बराबर है, क्योंकि अगर हमारा एग्जाम एनटीपीसी का 20 या 25 तारीख के बीच में भी खत्म होता है तो भी पाँच छः दिन का ही आपको डिफरेंस दिखाई देता है। तो ये है कि हो सकता है कि मई के फर्स्ट वीक में आपका एग्जाम शुरू कर लिया जाए, ठीक है। तो इसी हिसाब से अगर आप देखें, आपके पास अभी पूरा मार्च का पूरा महीना पड़ा हुआ है, है ना, और अभी आपके पास अप्रैल का पूरा मंथ है, तो आपके पास दो मंथ है, और उस दो मंथ के हिसाब से अभी भी आप स्ट्रैटेजी बनाकर, जिन बच्चों ने अभी एक स्कोर अचीव नहीं किया है, स्कोर का मतलब ये नहीं कि अब 50-55 वाली कंडीशन पर आपका काम चल जाएगा कि आपने 50 हासिल किया, 55 हासिल कर लिए तो आपको बात आ, बन जानी है। अभी आपने एसएससी के हालिया कट ऑफ देख ली होगी, नहीं भी देखी होगी तो इतना शोर मचा है मोदी रोजगार दो कैंपेन को लेकर कि हर किसी को ये तो पता चल गया कि एसएससी में कुछ ना कुछ हुआ है। तो हाई कट ऑफ बहुत ज़्यादा थी। अच्छा, उसमें main reason high cut off का नहीं था, उसमें सीन थोड़ा सा ये था कि जो बच्चे कट ऑफ क्रॉस भी कर गए उनका भी नाम लिस्ट में नहीं थे, तो इसलिए वो विवाद बना भी। लेकिन जैसे हम देख रहे हैं कि अन्य एग्जाम में कट ऑफ बहुत हाई जा रही है, तो उसका सीधा सीधा असर भाई Group D पे भी पड़ेगा। अब वो पुराने जमाने वाला Group D का एग्जाम नहीं रहा, ठीक है। हर किसी स्टूडेंट को, हर किसी एक बच्चे को चाहिए कि सरकारी नौकरी, और हर कोई इसमें लगा पड़ा है। अच्छा, अब सोर्सेज बहुत ज़्यादा हो गए हैं आपके पास। पहले पुराने टाइम में 2 3 4 साल पहले तक क्या था कि सोर्सेज की बहुत कमी हुआ करती थी, और लॉकडाउन के बाद तो सोर्सेज और भी ज़्यादा हो गए, क्योंकि काफ़ी सारे जो ऑफलाइन टीचर्स थे वो भी ऑनलाइन आ गए, यूट्यूब पर क्लासेस चलने लगी, यूट्यूब पर साथ के साथ आ, पेड क्लासेस भी काफ़ी आ चुकी हैं, अनअकैडमी एक बहुत बड़ा एक प्लेटफॉर्म आप लोगों को मिल गया। तो कहीं ना कहीं सोर्सेस भी इसमें बड़ा भूमिका निभा रहा है जो कट ऑफ इतनी ज़्यादा हाई जा रही है, क्योंकि बच्चों को जो कंटेंट है वो बहुत इजीली मिल रहा है, बस उनको पढ़ना है, है ना, केवल एक पढ़ना। पहले क्या होता था, कंटेंट की खोजबीन की जाती थी, किस टीचर से पढ़ना उसके लिए भी खोजबीन की जाती थी। अब कंटेंट को हासिल करना आप लोगों के लिए कोई बहुत बड़ी मुश्किल वाली चीज़ नहीं रही है। तो इसी वजह से कहीं ना कहीं उसका असर हमारे रिजल्ट पर और उसकी कट ऑफ पर भी पड़ता है। तो मैं यही यही कहना चाह रहा हूं कि आप 50-55 वाली जो उम्मीद है उसको अभी फिलहाल दिमाग से बिल्कुल पूरी तरह से निकाल दें और कोशिश करें कि 70, 75, 80 तक की अप्रोच के साथ आप आगे बढ़ते रहें। मैंने स्कोर बढ़ाने के लिए काफ़ी सारी टेक्निक आपको बता रखी है कि ज़्यादातर जीके जीएस जो अगर पोर्शन होता है, क्योंकि वो एक ऐसा समस्या वाला सब्जेक्ट होता है कि जहां पर चीज़ें याद नहीं रख पाते, ठीक है, तो उसके लिए आप थोड़ी सी हैबिट डालिए कि आप लिख लिख कर क्वेश्चंस को याद कीजिए। भाई मान लीजिए आपने 50 क्वेश्चन ही याद करना शुरू किया तो 50 में से 8 या 10 या 12 क्वेश्चन ऐसे हो सकते हैं जो आप अक्सर भूल जाते हैं, तो उनको आप लिख के रख लीजिए, ठीक है। वैसे ही मैथ्स को स्कोर करने के लिए मैथ्स की भी प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा है। ये तो है नहीं कि बुक उठाई अरे ये तो मेरा हो जाएगा, ये मेरा हो जाएगा, ये मेरा हो जाएगा। ये टेक्निक बहुत ज़्यादा खराब टेक्निक होती है स्टूडेंट्स के द्वारा जो अपनाई जाती है, क्योंकि इसमें क्या होता है, जब तक आप क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करेंगे तो आप ये समझ नहीं पाएंगे कि एग्जाम में आप उसमें क्या गलती करके आ रहे हैं, है ना। अमूमन छोटी छोटी गलतियां आप कर देते हैं, तो वो गलतियां तभी सामने आती है जब क्वेश्चन को आप सॉल्व करते हैं। सेम चीज रीजनिंग में भी अप्लाई होती है। तो यही है कि आप एक योजनाबद्ध तरीके से, अभी भी समय है, दो महीने का करीब करीब समय है आपके पास, तो एक योजनाबद्ध तरीके से टाइम टेबल को सेट करके आप तैयारी कीजिए। बहुत ही जल्दी मैं आपके लिए एक सुटेबल टाइम टेबल लेकर आऊंगा कि कैसे आप इस जो टाइम बचा है आपके पास दो महीने के अप्रोक्स, उस टाइम को कैसे एडजस्ट करके, कैसे उसको आ, उसमें अपनी पढ़ाई को बरकरार रखे आप एक अच्छे खासे स्कोर के लिए आगे बढ़ सकते हैं। ठीक है, तो आज की वीडियो में बस यही आपको बताना था जो आपके मन में डाउट चल रहा है कि एग्जाम अभी कितना लेट हो सकता है और कैसे तरह से हम अपनी प्रिपरेशन को आगे रख सकते हैं, बरकरार जारी रख सकते हैं, है ना। तो बिल्कुल, और I hope कि आपको आपके सवालों के जवाब मिल गए होंगे। इसी तरह की वीडियोस मैं लगातार आप लोगों के लिए, लिए लेकर आता रहता हूं, ताकि आप स्टडी से बिल्कुल भटकाव की जो स्थिति बनने लगती है उस भटकाव वाली स्थिति को ना बनने दें, है ना। क्योंकि हमारा मेन मोटिव है एग्जाम को क्रैक करना, एग्जाम को पास करना, और एग्जाम को पास जब भी कर पाएंगे जब आप पूरे मन से, पूरे डेडिकेशन के साथ अपनी स्टडी को कंटिन्यूअस प्रोसेस पर कर पाते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो पसंद आ गई वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। ऑल ऑप्शन जरूर दबा देना, बेल आइकन, ताकि आपको आने वाले सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन टाइम से मिलते रहे। धन्यवाद।